गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो आज हम लोग रिवीजन करने वाले हैं हिंदी का। तो सबसे पहले गिनती हम लोगों ने की है कल तो आपको उसको अच्छे से लर्न करना है और कैसे लिखते हैं वो आपने कल देखा था, आज उसकी वापस प्रैक्टिस करनी है। तो सबसे पहले आपको नोटबुक में हेडिंग लिखनी है गिनती और प्रॉपरली ये देखो मैंने जैसे ग से गमला लिखा है, अभी तो आपने ग से गमला, फिर ये मात्रा, ये होती है छोटी की मात्रा। मात्रा अभी तक हमने नहीं सीखी है, पर आपको प्रॉपर लिखना है। ये देखो, ये मैंने मात्रा कहाँ से, यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ तक ली है ना, वैसे ही। न और त से तलवार, फिर ये मात्रा आपको लगानी है एक से दस तक, ठीक है ना। मैं आपको आज एक सॉन्ग भेजने वाली हूँ गिनती का, उसमें से आपको वो सॉन्ग सुनना है, ठीक है, और वैसे ही आपको बोल बोल के ओरल करनी है। तो सबसे पहले थर्टी नवंबर यानी इलेवन और two thousand twenty C W, ये देखो ये नंबर्स आपको आते हैं वन टू थ्री, ये सब नंबर्स आपको लिख लेने हैं सिर्फ वन ही टाइम। फिर देखो अभी आपको हिंदी में लिखना है एक, हिंदी में क्या बोलते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस। कल हमने देखा था कैसे लिखते हैं, तो ये वन टाइम लिख लिए। फिर आपको थोड़ी स्पेस छोड़ के लाइन ड्रॉ करने, मतलब ये जो गिनती है वो आपको थ्री टाइम लिखना है। अभी देखो मैंने ये ब्लैक लाइन से ये ब्लैंक्स ड्रॉ किए ना, मुझे यहीं पे लिखना है वन। ये देखो यहाँ पे मुझे वन लिखना है, इसको राउंड करके ऐसे वन हो गया ना। टू, टू कैसे लिखना है, ये हो गया टू, ठीक है ना। थ्री, थ्री तो सो अरे हिंदी में बोलना है एक दो तीन, एक दो तीन, फिर चार, फिर पाँच, छ, सात, आठ, ऐसे स्लीपिंग लाइन करके काउंट करके फिर वापस नीचे से टर्न आठ, फिर नौ, नौ में उल्टा एक के जैसा, और दस, ठीक है। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, यहाँ पर भी आपको लिखना है और इसको ओरल करना है फाइव टाइम्स, ठीक है। फिर नेक्स्ट पेज पे आपको हेडिंग लिखनी है वर्णमाला, मतलब ये स्वर और व्यंजन दोनों जिसमें आ जाते हैं उसको वर्णमाला बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वर्णमाला। अभी आपने जो पहले लर्न किया था स्टार करके फर्स्ट लाइन में हेडिंग देना है स्वर, ठीक है। फिर आपको अ से अनार, आ से आम, छोटी से इमली, बड़ी से ईख, छोटे ऊ से उल्लू, बड़े ऊ से ऊन, री से ऋषि, छोटे ए से एडी, ऐ से ऐनक, ओ से औखली, औ से औरत, अंग से अंगूर और अह मीन्स कुछ नहीं। ये आपको पहले ओरल करके लर्न कर लेना है, पीछे आपके लिखे हुए हैं ना, फिर यहाँ पे आपको लिखना है, वो बिना देखे लिखना है और फिर अपने आप ही चेक करना है कि आपने राइट लिखा है या रॉन्ग लिखा है, ठीक है। आपको प्रॉपरली ये लर्न करके फिर ही लिखना है। फिर आपको वन लाइन लीव करनी है वहाँ के बाद में, और नेक्स्ट लाइन में हेडिंग लिखना है व्यंजन। ये देखो मैंने आधा व लिखा है, इसको हाफ व, फिर य, य के ऊपर डॉट यानी अनुस्वार, ज और न, ठीक है। अभी आपको ये फाइव फाइव लेटर्स एक लाइन में लिखना है और ऐसे ही लर्न करना है। क से कमल, ख से खरगोश, ग से गमला, घ से घर और अण मीन्स कुछ नहीं। च से चम्मच, छ से छाता, ज से जहाज, ज से झंडा, य मीन्स कुछ नहीं। ट से टमाटर, ठ से ठंटेरा, ड से डमरू, ढ से ढक्कन, अण मीन्स कुछ नहीं। आपको ये लेटर्स जैसे आपने पहली लाइन लिखी वो आपको पहले थ्री टाइम ओरल करना है, फिर लिखना है, फिर नेक्स्ट लाइन, ठीक है ना। एक एक लाइन को आपको प्रॉपरली लर्न कर करके लिखना है। फिर आप नेक्स्ट टाइम जब लिखो तब पूरा बिना देखे आपको लिखना है। एक बार सब ओरल कर करके प्रॉपरली लिखना है। और त से तलवार, थ से थाली, द से दवात, ध से धनुष। देखो ये मैंने जो ये सर्कल है इसके ऊपर लाइन नहीं की है। न से नल, प से पतंग, फ से फल, ब से बतख, भ से भालू, म से मछली। ब से भालू में देखो ये दो कर्व्ड है, म में नहीं है। म ये लाइन सीधा है, बहुत सारे इधर कर्व्ड करते हैं, नीचे नहीं। प में भी ये देखो मैंने सिर्फ लाइन ही की है, मैंने कोई भी लेटर के नीचे, मैंने कोई भी लेटर के नीचे कर्व्ड नहीं की है, ठीक है ना। यहाँ से मोड़ा नहीं है ऐसे, आपको भी नहीं मोड़ना है, आपको सब लाइन सीधी रखनी है। हिंदी में नीचे से मुड़े हुए नहीं होते हैं, गुजराती में होते हैं, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। ये देखिए सारी लाइन सीधी है, यहाँ से बहुत सारे लोग ऐसे घुमा के टर्न करते हैं, नहीं करना है। य से यज्ञ, र से रथ, ल से लड़का और व से वजन। अगर आप लोग एग्जाम में भी ये लाइन के नीचे काउंट करोगे तो मैं उस लेटर को रोंग करूँगी। श से शरबत, श से षटकोण, स से समोसा, ह से हाथ, छ से क्षत्रिय, त्र से त्रिशूल, ज्ञ से ज्ञानी और श से शरोता। आपको इतने ही लेटर लिखने, जो एक्स्ट्रा लेटर है वो आपने अभी जो ट्रेसिंग किए थे वो आपको बुक में नहीं लिखने, ठीक है ना, ना ही एग्जाम में लिखने। आपको इतने ही लेटर अभी लर्न करने हैं और इतने ही लेटर्स की प्रैक्टिस करनी है।
ये आपको फाइव टाइम्स ओरल करना है और टू टाइम्स लिखना है। ये आपको one two and three times लिखना है। ठीक है? All the best, do well.